Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ malai barfi, यानी कि सफ़ेद कलाकंद की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है, काफ़ी सॉफ्ट मिठाई है। तो इस राखी पर, रक्षाबंधन के मौके पर आप भी इस मिठाई को ज़रूर बनाइएगा, ये सबको पसंद आएगी और बनाना भी इसे काफ़ी आसान है और इंग्रेडिएंट भी इसमें जो है काफ़ी कम इस्तेमाल होते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध ले लिया है। ये दूध मैंने पहले से उबाल कर रखा और इसकी मलाई जो थी वो मैंने हटा दी है, यानी कि बगैर मलाई का दूध इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो फुल क्रीम या फिर लो फैट दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक लीटर दूध ले लिया और इसे मैंने गर्म करने के लिए यहाँ पर गैस पर चढ़ा दिया है। हाई फ्लेम पर ही रखा है मैंने। इसी बीच में देखिए, मैंने यहाँ पर ये आधा लीटर फुल क्रीम दूध इस्तेमाल किया है और इसको कढ़ाई में डाल लिया है। इसे भी हम गर्म करने के लिए चढ़ा देंगे। इस दूध से हम जो है मावा बनाकर तैयार करेंगे। तो देखिए, मैंने इसे गर्म होने के लिए रख दिया है, फुल फ्लेम पर रखा और जैसे इसमें बॉईल आ जाएगा फ्लेम को हम लो कर देंगे। और देखिए, अभी मैंने विनेगर ले लिया है। विनेगर का यूज़ जो है हम दूध को फाड़ने के लिए इस्तेमाल करेंगे, यानी कि छेना बनाएंगे। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर खट्टा दही भी इस्तेमाल किया जाता है दूध फाड़ने के लिए, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही में मैंने चीनी ले ली है, यहाँ पर आधा कटोरी चीनी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं अगर आप मीठा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन इससे जो है नॉर्मल मीठा होगा। ये नाप जो है नॉर्मल के लिए है। अब देखिए, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ले लिया है, तीन से चार चम्मच के करीब है ये पानी। अब इसमें मैं तीन से चार चम्मच के करीब ही विनेगर ऐड कर दूँगी। ये सोल्यूशन जो है हम दूध फाड़ने के लिए बना रहे हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप नींबू का रस यूज़ कर रहे हैं तो नींबू के अंदर भी इसी तरीके से पानी ऐड कर दीजिए नींबू के रस के अंदर और उसे मिक्स करके रख लीजिए। ये देखिए, हमारे दूध में बॉईल आ गया है। जो हमने एक लीटर दूध लिया था वो बॉईल हो गया है। गैस फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे नीचे उतार लेंगे। हमें इसमें बस उबाल ही देना है, इसे ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है क्योंकि हमें इसका छेना बनाना है। तो देखिए, मैंने नीचे उतार लिया है दूध को और इसके अंदर मैं आधा गिलास पानी डाल दूंगी। जब भी हम किसी मिठाई के लिए छेना बनाते हैं तो एकदम से गर्म दूध के अंदर जो है फाड़ना नहीं चाहिए, छेना नहीं बनाना चाहिए, इससे जो मिठाई है सॉफ्ट नहीं बनती है। इसलिए मैंने थोड़ा सा ठंडा कर लिया है और एक एक दो दो चम्मच करके इसके अंदर मैंने विनेगर का सोल्यूशन डाल दिया, जब तक कि हमारा दूध अच्छे से फट नहीं जाता है। इस तरीके की कंसिस्टेंसी आने तक, यानी कि पानी और छेना अलग होने तक हमें इसे फाड़ना है। और देखिए, अभी मैंने छलनी ले ली है एक और छलनी के ऊपर जो हमने दूध फाड़ कर रखा था वो डाल देंगे ताकि पानी अलग हो जाए और जो छेना है वो अलग हो जाए। अगर आपके पास जो छलनी है बड़े छेद वाली है तो आप ऊपर एक कपड़ा भी डाल सकते हैं, इससे जो पनीर है वो नीचे नहीं निकलेगा। अब पनीर के ऊपर देखिए मैंने पानी डालकर इसे ठंडा कर लिया है। अच्छे से ठंडा कर लीजिए और इसे थोड़ा सा हिला दीजिए ताकि इसके अंदर से विनेगर की स्मेल चली जाए। अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी जो है निकल जाए। देखिए, इतनी देर में हमारा जो दूध है इसमें भी बॉईल आ गया है। जो दूध हमने मावा बनाने के लिए रखा था गैस फ्लेम को एडजस्ट करते हुए हम इसे आधा रहने तक बॉईल कर लेंगे, यानी कि आधा लीटर जब 250 ग्राम के करीब दूध रह जाएगा हमें इसे इतना पका लेना है। बीच बीच में चलाते रहेंगे। ये देखिए अभी मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है।
अब हम इसे एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे।
अब देखिए पनीर को भी 10-15 मिनट के करीब हो गए हैं रखे हुए, तो मैंने इसे हाथ से करम्बल कर लिया है। अगर आपका पनीर जो है थोड़ा हार्ड बना है तो आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं, या मार्केट के पनीर का यूज़ कर रहे हैं तो फ्रेश पनीर का इस्तेमाल करें, पैकेट वाला पनीर ना यूज़ करें और उसे ग्रेट करके यूज़ करें। तो देखिए हमारा दूध जो है लगभग आधा हो गया है जितना हमने दूध लिया था। और अब हम इसके अंदर जो हमने छेना बना के रखा है वो डाल देंगे। छेना को अच्छे से धो ज़रूर ले, अगर वो खट्टा रहा तो जो हमने दूध बनाया है वो भी फट जाएगा, इसलिए उसे धोना जो है ज़रूरी है। अब मैं फ्लेम को कभी हाई कभी मीडियम कभी लो करते हुए हमने ये मावा निकाल रहे हैं, इसे अच्छा गाढ़ा होने तक पका लूँगी। आप गैस फ्लेम को एडजस्ट करते रहिए और इसे गाढ़ा होने तक पका लीजिए। चीनी जो है हमें छेना के डालने से पहले ही डालनी है, तभी जो मिठाई का असली स्वाद है वो आएगा। इस मिठाई को malai barfi और कलाकंद के दोनों के ही नाम से जाना जाता है और खाने में काफ़ी टेस्टी लगती है ये बर्फ़ी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। देखिए ये कंसिस्टेंसी आने तक हमें इसे पकाना है कि हमें थोड़ा सा लिक्विड ही रखना है इसे। अगर आप इसे ज़्यादा सुखा देंगे तो जो बर्फ़ी है आपकी हार्ड बनेगी। तो देखिए मैंने अभी एक डब्बा ले लिया था, उसके अंदर एल्यूमिनियम फॉइल लगा लिया है। आप चाहे तो ऐसे भी ले सकते हैं, लेकिन फॉइल लगाने के बाद बर्फ़ी को डिब्बे के अंदर से निकालना जो है काफ़ी आसान हो जाएगा। तो हमने अभी जो मावा और पनीर से जो सोल्यूशन बना कर रखा है, जो मिक्सचर बना कर रखा है, वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से दबा दबा कर सेट करेंगे। थोड़ा सा दबा कर ही सेट करें तभी ये अच्छे से सेट होगा। एक साइड कर लेती हूँ और मैं इसे अच्छे से दबा कर सेट कर देती हूँ। इसके अंदर से थोड़ी सी चाशनी निकलेगी तो घबराइएगा नहीं, हम ये ऐसे ही होता है। और साथ ही में देखिए मैंने थोड़े से बादाम और पिस्ते ले लिए हैं, बारीक बारीक लंबा लंबा कट कर लिया है, वो भी इसके ऊपर डाल देंगे ताकि देखने में जो हमारी बर्फ़ी है सुंदर भी लगे और टेस्टी भी लगे। और इसे प्रेस कर दिया है थोड़ा सा और मैंने इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए छोड़ दिया था। तो अब कट कर लेंगे पीसेस को। तो देखिए यहाँ पर आप अपने मन चाहे पीसेस में से कट कर सकते हैं। मैंने इसे स्क्वायर कट कर लिया है। अब इसे निकाल लेते हैं। इसके अंदर ये जो आप चाशनी देख रहे हैं ऐसे ही रहती है मिठाई के अंदर, ये रहेगी तो आपकी जो बर्फ़ी है काफ़ी सॉफ्ट बनी रहेगी। अगर पूरी तरीके से इस बर्फ़ी जो ये चाशनी है इसे सुखा देंगे बर्फ़ी जो है टाइट हो जाएगी। देखिए हमारी जो बर्फ़ी है malai barfi कितनी सॉफ्ट बनी है। ये जो चाशनी बच गई है आप चाहे तो इसे ऐसे ही पी सकते हैं या फिर इन बर्फ़ियों के ऊपर थोड़ा थोड़ा डालकर आप इसे सर्व कर दीजिए। इससे जो बर्फ़ी है काफ़ी टेस्टी लगेगी और ये जो चाशनी होती है ये भी काफ़ी टेस्टी होती है, इसके अंदर मावा का फ्लेवर होता है। तो ये देखिए हमारी जो malai barfi है कलाकंद है बनकर तैयार है। खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है, सॉफ्ट भी होता है। तो रक्षाबंधन पर आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सभी को पसंद आएगी ये। अगर रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जो बेल बटन बन के आता है उसे भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching.